नमस्कार स्वागत है आप सभी दर्सकों का वेदर अलर्ट इंफरमेशन में इस वीडियो में हम बात करेंगे कि देश में अगले तीन दिनों के दोरान कैसा मुसम रहेगा पर लेकिन सुरुआत करेंगे डबलूडी से इस समय आप देख सकते हैं कि डबलूडी के हाई क्लाउड से उतरबात की तरफ बढ़ने लगे है यही भी वो बादल है जो दिरे दिरे आगरी तरफ मुवमेंट करेंगे और इसे के बाद दिरे दिरे ये बादल और अधिक घने हो जाएंगे और इनी बादलों के वज़े से बारी बरह बारी और बारी सापको देखने को मिलेगी फिलाल ये बादल इतने स्ट्रोंग नहीं है कि उतरबात की इसो पर बारी बरह बारी दे पर लेकिन ये धूब के परभाव को कम करेंगे और इसी वज़ा से मैंदानी इसो पर भी ये बादल चाहेंगे जिसकी वज़ा से यहां भी दोंग का प्रभाव कम होने लगेगा इसी WD के पीछे एक ओर WDV है जो इस समय अफगानिस्तान और उसी सटे जो पाकिस्तान के इससे है यहां पर बना हुआ है यही वो सिस्टम रहेगा जो काफी स्ट्रोंग होगा क्योंकि जब यह सिस्टम 28 जन्वरी के असपास यहां जमुकस्मीर के इसो पर पहुंचेगा यहां पर आएगा और साथ इसाथ WD का भी मौश्चर रहेगा जब तीन दिसाओं से मौश्चर यहां पहुंचेगा तो उसके जैसे यहां पर नम्य की मातरा काफी बढ़ जाएगी और बादल बनने सुरू हो जाएंगे दिरे दिरे यह बादल और भी अधिक घने होते जाएंगे फिलाल इन बादलों का प्रभाव आपको सिर्फ जमुकस्मीर ही मतलपर देतर उत्रा खंड के उचाये वाले हिस्तों पर ही देखने को मिलेगा मैदाने इस्तों पर यह बादल बारिस नहीं देंगे बलकि वहाँ पर धूम के प्रभाव को कम कर देंगे साथ इसाथ हम आपको यह भी जानकारी देदे कि जैसे हम समय में और आगे बढ़ते जाएंगे तो इस डवलोडी के बारे में और भी अधिक सठीजानकारी हमें मिल जाएगी क्योंकि हमने आपको हर वीडियो में बताया है कि जो मुस्ब पूरण वान होता है वो मैक्सिमम एक सब्ता का ही सठीज होता है इससे अधिक दिनों का मोसम पुर्वानवान में तिंजिस होने की संभावना रहती है फिलाल इस WD का परभाव किन चेतरों पर होगा और किन भागों पर इसके वज़ा से भारी भारी से भारी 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 होगी उस पर हम नजर बनाए रखेंगे फिलाल आगे बढ़ते हैं और देखते हैं देश में अगले तीन दिनों के द्वान कैसा मोसम रहेगा 26 जनवरी के मोसम की बात की जाए तो WD आगे बढ़ते हुए जम्मू कस्मीर के इस्तों पर आप पहुचे गा जिसके परभाव से जम्मू कस्मीर पर कैई स्थानों पर बारिस और बर्फबारी दर्ज की जाएगी 27 इसके परभाव की वज़ा से यह मत्रबर्देश की उचाई वाले इस्तों पर भी आपको हलकी बारिस या बर्फबारी देखने को मिल सकती है उत्तरा खानव पर इसकोई खास अफेक्ट भी जनवरी को नहीं होगा मैंदान इस्तों पर पहुंचे तो यहाँ पर अचू की जब डवलूडी आता है तो हावा का रूप बदल जाता है जिसकी वज़ाए से यहाँ जो उत्तर जिशा से जो ठंडी हावाई आ रही तिवे ब्लोक हो जाएंगी और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पस्चिन दिशा से चलना सुरू हो जाएंगी जिसकी वज़ासे यहाँ पर आपको आने वाले दिनों में तापमार में तीन से प्माच डिगरी साल्चस की बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी मद्य भारत की इसो पर भी सिस्टम का खास अफ्रक्त नहीं होगा और यहाँ पर भी गुज़ात मद्य परदेश और शट्पिस गड़ पर मौसम बिल्कुल साफ बना रहेगा इस एंटि साइकलोन के प्रभाव की वज़ा से जो मौश्चर का फ्लो रहेगा वो बंगाल की खाड़ी से यहाँ पर पहुँच रहा है जिसकी वज़ा से यहाँ उडिशा के दक्सिन इसो पर आपको हल्की बारिश देखने को मिल सकती है पुर्वातर भारत में पहुँचे तो यहाँ पर 22 और बारिश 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 देखने को मिलेगी दक्सिन भारत में तर्टे करनाटा कांधिर करनाटा तमिलाडू पर मोसम बिल्कुल साफ रहने की संबावना दिखाए दे रही है अंडबान साकर पर पहुँचे तो यहाँ पर भी आपको कुछ इस्थानों पर हलके से मद्यम बारिश हो सकती है आगे बढ़ते हैं और 27 जनवरी की मुसम को देखते है 27 जनवरी की मुसम को देखे तो डब्रूडी थोड़ा और आगे बढ़ जाएगा और जम्मू कस्मीर की मद्य इस्थानों पर आप पहुचेगा इसकी परभाव की बज़े से जम्मू कस्मीर, मचल परदेश और उतराखन पर हलकी बारिश और बढ़बारी दर्ज़ की जाएगी साथी साथ इसके पीछे एक और डब्रूडी है जो इस समय हमें पाकिस्तान और दूसरी साटेज और उगर्जस्तान के इससे हैं यहां पर दिखाई दे रहा है इस सिस्टेम 28 जनवरी से मुसम को परभावित करना सुरू करेगा मैदान इस्टो पर पहुंचे तो यहां पर पंजाब, हरियाना, दिल्ली, उत्तरपरदेश, रजिस्तान, बिहार, गुजरात, मद्यपरदेश इन तमाम इस्टो पर मुसम बिल्कुल साफ रहने की संभावना हमें 27 जनवरी को भी दिखाई दे रही है इस एंटि साइकलोन की वज़ास से कुछ मुस्टर का फ्लो बंगाल की खाड़ी से उरिशा के इस्टो पर पहुंच रहा है जिसकी वज़ास से यहां पर आपको हल्की बारिश देखने को मिल सकती है दक्सिर भात में पहूँचे तो यहां पर टर्त्के नाटक और तमिला डू पर मोसम बिल्कुल साफ बना रहेगा पुर्वतर भारत में पहुंचे तो यहां पर अवनेचल परदेश पर आपको काई इस्थानों पर हलकी बारिस और बारिस देखने को मिलेगी सेश्ची से इस्थो पर बारिस सिकति विदिया कम हो जाएगी अंडमान सागर पर भी हलकी से मंदम बारिस होने की सम्भावना हमें दिखाए दे रही है 28 जनवरी के मौसम की बात की जाए तो डव्यू डी जम्मू कस्मीर और सेटेफ पाकिस्तान के इस्थो पर आप पहुंचेगा जिसकी वज़ा से जम्मू कस्मीर पर हलकी बारिस और बठबारी का दोर सुर हो जाएगा पर लेकिन 28 जनवरी को हमतर पर देश उत्राखन पर इसको को इसकास फ्रेक्ट देखने को नहीं मिलने वाला मैंदान हिसों पर पंजाब, भर्याना, दिल्ली, उत्रपरदेश, राजिस्थान, बिहार, गुजरात, मद्यपरदेश और जहार खंड, पश्चिम, बंगाल इन तमाम हिसों पर मोसम बिलकुछ साफ रहने की संबावना दिखाई दे रही है चुकि WD आगे की तरफ आएगा जिसकी वजह से यहां पर जो हावाई उत्तर दिशा से आ रही थी वे रुख जाएंगी और यह नवाव का रुख पस्चिमी हो जाएगा और इसी वजह से यहां पर तापमान में बड़ोतरी दर्ज की जाएगी जिसकी वजह से यहां पर सर्दी में कमी हो जाएगी इस एंटि साइकलोन के प्रभाव की वजह से कुछ मोश्चर का फ्लो है वो जो आंदर पर देश और तमीन लड़ो के हिस्सों पर पहुंच रहा है जिसकी वजह से यहां पर आपको एक दो स्तानों पर हलकी बार्ज देखने को मिल सकती है जिससों पर कुछ खास हल चल नहीं होगी और वहां पर मोसम बिल्कुछ साफ रहने की समभावना हमें दिखाई दे रही है अब नतल पर दिस पर पहुंचे तो यहां पर भी आपको हलकी बार्ज और बरबारी देखने को मिलेगी अंडवांस आगर पर पहुंचे तो यहां पर भी आपको हलकी से मद्दमबाज देखने को मिल सकती है फिलाल वेदर अलेट इन्वोमेशन में अभी के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और मौसमर जुड़े हर अपडेट को जानने के लिए यूट्यूप और हमारे चनल को जरूर सब्सक्राइब करें